हेलो एवरीवन, सो अभी मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से PDF बनाया जाए, क्योंकि बहुत से लोगों को PDF बनाने में दिक्कत आ रही है और आप लोगों के एग्ज़ाम्स भी ऑनलाइन हो रहे हैं और होंगे भी, जो सेशन एंडिंग एग्ज़ाम्स जो आ रहे हैं वो भी ऑनलाइन ही होंगे और आपको google form में फ़ोटोज़ और PDFs upload करने होते हैं। तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप पहले जितने भी आपने आंसर्स लिखे हैं आप उनकी फ़ोटोज़ क्लिक कर लें, ठीक है। और फ़ोटोज़ क्लिक करने के बाद उसका एक PDF बना लें। इससे क्या होगा कि आपके जो आंसर्स हैं वो पूरे सीक्वेंस में टीचर के पास पहुंचेंगे और उन्हें इवैल्यूएशन करने में ईजी होगा, राइट। तो इसके लिए PDF बनाने के लिए बहुत से PDF मेकर ऐप्स हैं जो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, जैसे टाइनी स्कैनर है, एडोब स्कैनर है, PDF मेकर और कागज़, ठीक है। और इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे PDF मेकर ऐप्स होंगे जो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। अ, मैं आपको बताती हूँ कि किस तरह से मेरे पास PDF मेकर है और किस तरह से आपने PDF बनाना है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि हम किस तरह से PDF बनाएंगे। तो सबसे पहले आप अपने आंसर्स की फ़ोटोज़ क्लिक कर लें, ठीक है। जो जो आपके आंसर्स हैं जो आपको अपलोड करनी है शीट्स, उन सारी शीट्स की आप पहले फ़ोटोज़ क्लिक कर लें। उसके बाद वो सारी फ़ोटोज़ आपकी गैलरी में चली जाएंगी, ठीक है। अब PDF बनाने के लिए आप क्या करेंगे, पहले अपना ऐप खोलेंगे, PDF मेकर जो भी ऐप आपके पास है। सपोज़ मेरे पास कागज़ स्कैनर है, ठीक है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे आप देख रहे हो ग्रीन में स्कैन PDF करके ब्लिंक हो रहा है, तो आप इस पे क्लिक करेंगे और इसके बाद आप देख रहे हो यहाँ पे आपको गैलरी भी है साइड में, कैमरा, अगर आपको कैमरा है आपको ऑलरेडी आप ऑन the spot भी फ़ोटोज़ क्लिक कर सकते हैं, या आपने जो पहले से फ़ोटोज़ क्लिक कर रखी हैं जो आपकी गैलरी में है, आप गैलरी पे क्लिक करेंगे, ठीक है। इसके बाद आप देख रहे हो कि यहाँ पर कुछ जो जो जिनका मुझे PDF बनाना है वो मेरी शीट्स, आंसर शीट्स आ गई हैं और अब मुझे इनका PDF बनाना है। तो सपोज़ मुझे यहाँ से लेके जो जिस सीक्वेंस में आपको लेना है उसी सीक्वेंस में आप लेंगे, ठीक है। तो सपोज़ मैं वन टू थ्री फोर इन चार शीट्स का PDF बनाना चाहती हूँ, तो मैं इनको क्लिक करूँगी। आप देख रहे हो ग्रीन मार्क आ गया है, ग्रीन टिक। अब इसके बाद मैं इंपोर्ट पे क्लिक करूँगी।
ठीक है, इंपोर्ट पे क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करूँगी। अब आप यहाँ पे देख रहे हो कि वो क्रॉप करने के लिए ऑप्शन दे रहा है। ठीक है, तो आप यहाँ देख रहे हो अगर आपकी शीट्स ओके हैं, उसको क्रॉप करने की ज़रूरत नहीं है, तो आप नो क्रॉप, आप देख रहे हो इधर नो क्रॉप है, उस पर क्लिक कर देंगे तो उस शीट को क्रॉप वो नहीं करेगा। अदरवाइज अगर आप क्रॉप करना चाहते हैं तो उसको क्रॉप भी कर सकते हैं। ठीक है, after this you will click next, then next, next, जितना भी आपकी शीट्स हैं वो होती ही जाएंगी और उसके बाद डन पे क्लिक कर देंगे हम। ठीक है, and then then what will you do, now your folder has is done, is made. And now आप यहाँ से, वैसे तो आप देख रहे हो यहाँ पे कागज़ करके कुछ लिखा हुआ आ रहा है, आप इस फोल्डर को रीनेम भी कर सकते हैं। तो आप ये जो थ्री डॉट्स दिख रहे हैं इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख रहे हैं रीनेम का ऑप्शन आ रहा है। ठीक है, आप यहाँ से उस फाइल को रीनेम कर दीजिए, इसको डिलीट कर दीजिए और यहाँ पे अपना नाम और अपनी क्लास, ठीक है, एज it is आप लिख दीजिए, जैसे मैं अपना नाम लिख दे रही हूँ, और उसके बाद सेव पे आप क्लिक कर देंगे। Okay, now as you can see Anu class four A इस नाम से ये PDF सेव हो गया है। इसी तरह से आप अपनी आंसर शीट्स का PDF बना सकते हैं। Okay students, so now as you can see कि यहाँ पे Anu class four A PDF बन गया है। अब पहले हमें इसको सेव करना है, है ना। सो हम इसको, आप ये देख रहे हो थ्री डॉट्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे सेव एज PDF यहाँ पे भी क्लिक करेंगे। इसके बाद as you can see file save to downloads folder. ठीक है, यहाँ पे अब आपकी फाइल जब आप इसको अपलोड करेंगे google form में तो वो आपकी डाउनलोड्स में, डॉक्यूमेंट्स में वो फाइल मिल जाएगी। अदरवाइज आप उसको ढूंढते रहेंगे, वो आपको मिलेगी नहीं। इसलिए इसको ज़रूरी है कि हम PDF को सेव कर लें। ठीक है, इतना करने के बाद अब हम आगे देखते हैं कि कैसे google form में इस PDF को अपलोड करेंगे। ठीक है, ठीक है, तो अब आपने PDF अपना बना लिया है और अब आपने google form ओपन करेंगे अपना। यहाँ पे आप अपने पर्टिकुलर्स फिल फिल करेंगे, your name, section, everything whatever is asked. ठीक है, और जहाँ पे आपने ऐड फाइल करनी है, ठीक है, तो वहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आप देखेंगे यहाँ पे आपको select files from your device पूछेगा, या तो आप यहाँ पे select files from your device इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे वो अब आपने तो ऑलरेडी PDF बना रखा है, है ना, आप चाहें तो यहाँ कैमरे से इंस्टेंट फ़ोटोज़ भी ले सकते हैं, बट हमने तो ऑलरेडी PDF बना रखा है, हमने PDF upload करना है, तो हम क्या करेंगे, ये जो फाइल्स का ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे। अब फाइल्स के ऑप्शन में आप देख रहे हो कि यहाँ पे जो हमने PDF बनाया था, Anu class four A PDF बनाया था हमने, है ना, तो हमको इस PDF को अपलोड करना है, तो हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे। अब सेलेक्ट करने के बाद आपके पास अपलोड का ऑप्शन ब्लिंक हो रहा है, आप देख रहे हो ब्लू में, इस अपलोड को आप क्लिक कर देंगे।
जैसे ही आप अपलोड पे क्लिक कर देंगे तो वो PDF ऑलरेडी अपलोड यहाँ पर हो जाएगा। आप देख रहे हो यहाँ पे PDF अपलोड हो गया है। अगर आपसे गलती से गलत PDF अपलोड हो जाए तो आप यहाँ पे क्रॉस जो लगा है इसको अगर आप क्रॉस कर देते हैं तो वो वो हट जाएगा और आप दोबारा से सेम तरीके से PDF अपलोड कर सकते हैं। ठीक है, कई बार क्या होता है कि आप जब PDF यहाँ पर अपलोड नहीं करते हैं तो ये ऐड फाइल रेड में ब्लिंक करता है। हाँ, और कई बार आ, क्या होता है जब तक आप कोई फाइल या PDF अपलोड नहीं करेंगे आप उस फॉर्म को सबमिट नहीं कर पाते हो, क्योंकि टीचर ने वैसी सेटिंग करी होती है कि जब तक आप कोई PDF अपलोड नहीं करेंगे तब तक आप फॉर्म को सबमिट ही नहीं कर पाते हो। तो वो फॉर्म तब सबमिट होगा जब आप ऐड फाइल में PDF को अपलोड कर देंगे। ठीक है, जैसे ही आप उसमें PDF को अपलोड कर देंगे और उसके बाद जब आप फॉर्म सबमिट करते हैं तो इसके बाद यहाँ पे भी आप ऐसे ही एक ऐड फाइल कर सकते हैं। ठीक है, again select file from your device, file से क्लिक करेंगे और कोई भी PDF जो आपने उसका आंसर करना है उसको अपलोड कर देंगे एंड then upload. ठीक है, तो आप देख रहे हो यहाँ पे भी PDF अपलोड हो गया है। अब इसके बाद हम इस फॉर्म को जब सबमिट करेंगे तो ये सबमिट इजीली हो जाएगा। तो अब आपको समझ आ गया होगा कि किस तरीके से आपने ऐड फाइल की जगह पे आपने अपने पीडीएफ्स जो हैं अपलोड करने हैं। ठीक है, तो इसी तरीके से जब आपके सेशन एंडिंग एग्ज़ाम्स हैं या कोई भी एग्ज़ाम्स आए और आप google form में आपको फ़ाइल अपलोड करनी है तो इस तरह तरीके से आप PDF बना के अपनी फ़ाइल को अपलोड कर सकते हैं, right. So I hope it is clear to you now. So I take your leave. Okay.